हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ डॉक्टर उमा श्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। मित्रों, मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी सब्ज़ी के बारे में जो हर घर में मिल जाती है और प्राय बनती भी है, लेकिन आज मैं जानकारी उन लोगों को दे रही हूँ जो इस सब्ज़ी को पसंद नहीं करते हैं या जिनके घर में कई बार नहीं बनती है। तो मैं इस सब्ज़ी की खासियत आपको ये बता रही हूँ कि ये सब्ज़ी शुभ और मांगलिक अवसर पर बनाई जाती है। कई परिवारों में दिवाली पर मंगोड़ी को, जिसको हम चूटना बोलते हैं, क्योंकि हमारे राजस्थान में मंगोड़ी चूटना बोलते हैं। चूटने का मतलब है कि हाथ से हम छोटे-छोटे ड्रॉप्स डालते जाते हैं और उससे मंगोड़ी बनती जाती है और ये बहुत ही शुभ और मांगलिकता को बढ़ाने वाली प्रक्रिया होती है। तो इस तरह से मंगोड़ी बनाई जाती है और दिवाली पर तो विशेष रूप से बनाई जाती है कई परिवारों में। तो इसलिए मंगोड़ी की सब्ज़ी यदि आपके घर में नहीं बनती है तो इसको कम से कम चाहे थोड़ी ही क्वांटिटी में बनाएं भले, लेकिन इसको ज़रूर ही घर में बनाना चाहिए मंगोड़ी को। और इसको थोड़ा सा जैसे फ्राई करके मंगोड़ी को, और सब्ज़ी तो की रेसिपी तो आपको मिल जाएगी यूट्यूब पर, बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस अवेलेबल हैं इस पर, तो वो कोई भी आप देख सकते हैं, वो कोई समस्या नहीं है। क्योंकि मैं ज्योतिषी हूँ और मैं आपको ज्योतिष संबंधी जानकारी देती रहती हूँ, तो उसी संदर्भ में मैं आपको बता रही हूँ कि मंगोड़ी की सब्ज़ी शुभ होती है और हमेशा इसको टाइम टू टाइम आपको बनाना चाहिए। और शनिवार का जो वार होता है वो स्थायी वार होता है। शनिवार को बिना हल्दी की सब्ज़ी कभी नहीं बनानी चाहिए, उड़द की काली दाल नहीं बनानी चाहिए शनिवार को। कुछ लोग बना सकते हैं, वो फिर एक अलग फैक्टर है और शनि की पोजीशन पर डिपेंड करता है। इसके अलावा ऐसी सब्जी और दाल जो मकान आपके मतलब किसी के भी घर में अशुभ मौक़ों पर बनती है, वो कभी भी शनिवार को नहीं बनानी चाहिए, या उसमें कुछ चीनी या गुड़ डाल के बना लेनी चाहिए। और ये जो मंगोड़ी की सब्ज़ी है, जिसको कि बड़ी भी बोलते हैं, तो ये बड़ी बनाना बहुत ही शुभ होता है और इसको ज़रूर बनाना चाहिए। और जिनके घर में काफ़ी लंबे समय से कोई विवाह संबंध वगैरह तय नहीं हो रहे हैं या कोई दिक्कत आ रही है, तो एक बार वो शनिवार के दिन मंगोड़ी की सब्ज़ी बनाकर देखें, रेगुलर बनाएं। हालांकि ग्रह और बहुत सारी चीज़ें काम करते हैं, क्योंकि कई कुतर के लोग ये भेज देंगे कि क्या मंगोड़ी की सब्ज़ी से सब कुछ हो जाएगा। छोटी-छोटी चीज़ों से ही सब कुछ होता है मित्रों, मैं आपको यही कहूँगी, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। छोटी-छोटी शुभता को बढ़ाने वाली चीज़ों को जब आप अपनी डेली लाइफ में फॉलो करते हो तो फिर आपके जीवन में खुशहाली कैसे नहीं आएगी मित्रों, ज़रूर आएगी। एक बार करके तो देखिए। और अगर आपको लगता है कि ये सब फिजूल है तो प्लीज़ आप इस तरफ मत जाइएगा। मेरा आपसे यही निवेदन है, ज्योतिष को और इन परंपराओं में यदि आप विश्वास करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए उपयोगी है, अन्यथा नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।